नमस्कार किसान समझवार में आपका स्वागत है मैं हूरीश में आपके साथ आएए नजर डालते हैं इस वक्ती है लाइस वर मन की बात के 108 वे अपिसोड में पीएम मोदी ने देश श्वासियों से अपने विचार की इसा जहा इस साल की अंतिम कड़ी में देश की उपलब्दियों का किया जिक्र कहा आत्मे घर भारत के सपने को साकार करता देश अब नहीं रुखने वाला अयोध्यों में उजवला योजना की 10 करोडवी लाभारती मीरा के घर पहुँचे प्रधान मतरी नरेंडर मोदी फूल बेचने वाली मीरा के घर पीएम ने पीचाए मीरा ने पीएम के साथ की दिल खोल कर बात इंडरे मंतरी अमर्शाने गांधी नगर में नैशनल कोपरेटिव डेरी फैडरेशन आफ इंडिया लेमिटिट के मुख्याले का किया शिला ने आज कहा भारत में पिछले आठ वर्षों में दूद उत्पादन में हुई लगभग 51 प्रतिशत की व्रत थी आज दूद उत्पादन में भारत विश्व में पहले इस्थान पर जारखन में एक जन्वरी को विक्सित गाउं विक्सित भारत थीम पर किसान समागम राजिपाल राधा कृश्णन वा केंडरी कृश्शी मंतरी अर्जन मुंडा करेगी शुभारा कृश्शी मेला से प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने रविवार को अपने मासिक रेडियो कारिकरम मन की बात की 108 वे एपिसोड में देश-विदेश की लोगों के साथ अपने विचार साचा किये ये प्रधान मंतरी ने अपने सम्भोधन में इस वर्ष की उबलब्धियों का जिक्र करने के साथ ही देश-वासियों को नए साल की शुभकामनाय भी दी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने कहा कि अपने परिवार जनों के साथ मिलना उनके लिए बेहद सुखद होता है 2023 के अंतिम मन के बात में प्यम ने इस साल देश की तमाम उपलब्धियों को देश-वासियों के साथ साजह किया इसके साथ ही प्रधान मंतरी ने देश-वासियों के आने वाले नूतन वर्ष की शुभकामनाय भी दी हमारे यहां 108 अंक का महत्व उसकी पवित्रता एक गहन अध्यान का विशा है माला में 108 मंके, 108 बार जब, 108 दिव्यक्षेत्रा, मंदिरों में 108 सीधिया, 108 घंटिया, 108 का यह अंक असीम आस्था से जुड़ा हुआ है इसलिए मंक की बात का 108 वा एपिसोड मेरे लिए और खास हो गया है इन 108 एपिसोड में हमने जन भागीदारी के कितने ही उदारण देखे हैं, उनसे प्रेरणा पाई है अब इस पड़ाव पर पहुंचने के बाद हमें नए सिरे से नए उर्जा के साथ और तेज गती से बढ़ने का संकल्प लेना है और ये कितना सुखत संयोग है कि कल का सुर्योदय 2024 का प्रथम सुर्योदय होगा हम वर्ष 2024 में प्रवेश कर चुके होंगे आप सभी को 2024 की बहुत बहुत शुप पामना है पीम ने कहा कि 140 करोण भारतियों की ताकत के बलबूते इस साल हमारे देश ने कई विशेश उपलब्धियां हासल की है आज विक्सित भारत का कोना कोना आत्म विश्वास और आत्म निर्भरता की भावना से ओत्रोथ है इसी साल नारीश शक्ती बंदन अधिनियम पास हुआ जिसकी प्रतिक्षा बरसों से थी बहुत सारे लोगों ने पत्र लिक कर भारत के पांचवी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बनने पर खुशी जाहर की अनेक लोगों ने मुझे जी ट्वेंटी समिट की सफ़लता याद दिलाई साथियों आज भारत का कोना कोना आत्म विश्वास से भरा हुआ है विक्सित भारत की भावना से आत्म निर्भरता की भावना से ओत्प्रोथ है 2024 में भी हमें इसी भावना और मोमेंटम को बनाए रखना है दिवाली पर रिकॉर्ड कारुबार ने ये साबित किया कि हर भारतिया बोकल फर लोकल के मंत्र को महत्पत दे रहा है पीम ने कहा कि चंद्रियान तीन की सफलता के बाद देशवासियों को अपने वैग्यानिकों और विश्विशकर महिला वैग्यानिकों पर गर्व है पीम ने इस साल सिनेमा जगत में हासिल उपलब्धियों का भी जिक्र किया जब नाटू नाटू को अस्कर मिला तो पुरा देश खुसी से जूम उठा दे एलिफंट विश्परर्स को सम्मान की बात जब सुनी तो कौन खुश नहीं हुआ इनके माध्यम से दुनिया ने भारत के क्रियेटिविटी को देखा और परियावरान के साथ हमारे जुडाओं को समझा प्रधान मंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि देशबासी पूरे संकल्प के साथ अगर किसी उदेश को हासिल करने में जुड जाते हैं तो उसे सिद्ध होने से कोई नहीं रोक सकता ब्यूरो रिपोर्ट डीडी न्यूज और राम की नगरी आयोध्या दौरे के दौरान प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी उजवला योजना की दस करोड़ वी लाभार्ती मीरा के घर पहुँचे उन्होंने उनके घर पहुँचकर चाए पी मीरा आयोध्या में फूल बेचने का काम करती है प्येम मोधी नीना केबल महिला से हालचाल पूछा बलके उनके बच्चों को भी दुलार दिया उन्होंने महिला से उनके जंदगी का संगर्श जाना अचानक पीम मोदी को सामने देख महिला को पहले तो कुछ नहीं सूजा लेकिन बाद में उन्होंने देश के मुखिया से दिल खोल कर बाते की इस मुलाकात के बाद महिला ने कहा कि प्रधान मंत्री का उनके घराना किसी सपनी से कम नहीं कि आप सूरत के पिता जी है अच्छा और यह कौन है कि मालू मैं क्यों आया हूं आपके घर है मेरा मालू मैं ऐसा है कि हमने देश में दस करोर घरों में यह गैस का सिलेंडर दिया और आपका नंबर लग गया दस करोड़ा तो इसलिए मैंने सोचा जिसको दस करोड़ मिला है मैं उसके घर जाओं गए तो बोले पाई आयो द्याम ही मिला है मना चलो भाई मेरा के घर चलिया है चलिया अच्छा होगा आप मेरे गर पदा तो क्या पकाती हो इस पर अभी तो आद डाल चाओल सब्जी पकाए है आपक लिए चाय बनाए है चाय बनाए है तो दूदा यहां कांद मिल जाता है अच्छी पैके टोला मंगा तुम अच्छी चाय पिरते हैं आप है हम से मीठी होई जाती मालू नहीं कैसे है मीठा तो मेरा को क्या-क्या लाप मिला है यह आवास मिला है आवास मिला नहीं अपने बना दिया यह आपके ट्यश्राइं चाहिकर थिंशना हो गया तो बियम्हें कितना आता होगा वो आता है मैंने का 100 रुपीय दोसो ऐसे आता है 100-200 रुपीय और गैस कब से बिला है यह कल मिला है अच्छा तो गैस को चलाना आता है यह कल सीके हैं फिर दिया तो पहले से चाहती थे आप गैस में जागल बंगल वालों को भी तो गैस मिल गया हूं था हम छोटे चुले पर पहले तो भठी था भठी पे बनाते थे तो लकडी जला थे या नहीं वो बुरादा अच्छा बुरादा बार्धय लाना पर सता है तो अभी आपको बहुत फायदा हो जाका थाइम बच जाएगा बहुत फायदा पच्छे को थोड़ा ताइम देंगे तो मेरा जाब कुछ काम आपको लोग बहुत आते होंगे पूल कम पड़ जाएंगे तो आपको यह अनाज का योजनायत का लाब मिलता है कितना अनाज मिलता है और आपको गैस मिला बिजली मिली घर मिला अनाज मिला और पानी मिल गया पानी दी मिलता है आप हम लोग तो भगवान मिल गए नाए ने बगवान तो भगवान राम चंद्र जी है आपको मरे लिए बगवान है तो आपकी जैसे कलपनादी वैसा बना है अच्छा पिना मिला तो और असना है थल्uk अच्छा डाइं जर्वाज च्छा खांटें मिलागर देशा कारे के लिए तक अप्टें डिलापयका अलेको स्क्रविट शीर इस स्कुन अनिह हें हमने कि सी को अधर गर्ची हुने तुम का मकान देनें 그냥 15 गज़ा है अमने किसी को मैं ने न और भगवान राम के ननेहाल 36 गड़ से आयोधिया धाम के लिए 300 टन चावल भीजा गया है राम लला के मंदिर में होने वाले प्रांट प्रतिष्ठा कारिकरम में 36 गड़ के चावल से भगवान राम को भोग लगेगा और देशफर से आने वाले करीब 30 लाख राम भक्तों को प्रसाथ का भी वितरन किया जाएगा 36 गड़ के 5,000 राइस मिलर्स की ओर से जुटाए गए 300 टन चावल ग्यरट ट्रकों में भर कर भीजे गए हैं 36 गड़ के मुखे मंत्री विश्नुदेव साई ने धोज दिखा कर ग्यरट रखो को रवाना किया 36 गड़ के लिए बहुत की सुभाग का विशे है गवरों का विशे है कि भगवान राम के ननिहाल से हमारे 36 गड़ के अंदर में जो धाई हजार से ज़्यादा राइस मिलर्स हैं उनके सोजन्य से तीन हजार क्विंटल औरी सुभंजी चावल अध्या भेजा गया 11 ट्रक यहां से रवाना हुआ है और इससे वहाँ उध्या में भोग लगेगा यह हमारे 36 गड़ के लिए बहुत ही सुभाग की बात है केंद्री ग्री एवम सेकारिता मतरी अमद्शाह ने गुजरात की गांधी नगर में National Cooperative Dairy Federation of India Limited के मुख्याले का शिला नयास किया एवम ए मार्केट अवार्ड 2023 समारों को संबोधित किया अपने संबोधन में आमिर्शाह ने कहा कि हमारे देश में डेरी और खासकर Cooperative Dairy सेक्टर ने बहु आयामी लक्षियों को हासल किया है उनुने कहा कि अगर दूद का वेपार cooperative सेक्टर नहीं करता है तो दूद उत्पादन एक बिचॉली और दूद का उप्योप करनी वाले तक सिमित रहता है लेकिन अगर cooperative सेक्टर cooperative तरीके से दूद का वेपार करता है तो इसमें कई आयाम एक साथ चुड़ जाते हैं क्योंकि इसमें ओदेशी मुनाफिक नहीं है और इसका बहु आयामी फाइदा समाज, कृशी, गाउं, दूद, उत्पादक और आखरकार देश को होता है कौपरेटिव डेरिश सेक्टर इसने बहु आयामी लक्सों को सिद्ध किया है दूद का व्यापार एक प्रकार से अगर कौपरेटिव सेक्टर नहीं करता है तो दूद का व्यापार दूद उत्पादक, एक बिचोलिया और दूद का उप्योग करने वाले तीन के लिए सिमीत रहता है मगर कौपरेटिव सेक्टर अगर कौपरेटिव तरीके से दूद का व्यापार करता है तो इसमें कई आयाम एक साथ जुड जाते हैं क्योंकि उसमें उद्देश मुनाफेका नहीं है। इसलिए मल्टी डाइमेंशनल फाइदा समाज को, कुरुशी को, गाउं को, दूदुत्पादक को और अंततो गत्वादेश को होता है। और ये सफलता की गाथा भारत ने विगत पचास साल में बहुत सूपे रे इसकी अनुभूती की है। जब कॉपरेटिस सेक्टर डेरी का विद्नेश करता है तब सबसे पहला फाइदा होता है दूदुत्पादकों का, क्योंकि उनका सोशन नहीं होता है। अकेला एक दूदुत्पादक होता है तो उसके पास दूद के स्टोरेज की विवस्ता नहीं होती है और मार्केट को वो एक्सप्लोड नहीं कर सकता है। मगर cooperative sector से करते हैं तो एक गाउं का दूद संग होता है वो सभी गाउं के दूद संग का एक जिला का दूद संग होता है और सभी जिला के दूद संग का अमूल जैसा फेडरेशन जो अब देश के हर राज्य में लगबग लगबग बन चुका है सफलता से चलता है उन्होंने कहा कि भारत ने पिछले 50 साल में इस सभलता की गाथा की अनुभूती की है सैकारिता मंत्री ने कहा कि आज विश्व के दुगद उत्पादन में भारत 24 प्रतिशत हिस्से के साथ पहले इस्थान पर पहुँच चुका है और प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की नेत विश्व के दुगद उत्पादन में भारत 24 प्रतिशत हिस्से के साथ सबसे एक नंबर पर पहुचा है और भारत में पिछले आठ वर्सों में लगबग लगबग 51 प्रतिशत रुद्धी दुगद उत्पादन में हुई है जो विश्व में सबसे तेजी के साथ बढ़ने वाले हम है मित्रो इसी लिए संभव हुआ है कि ज्यादातर कोपरेटिव डेरी के मध्यम से हुआ है और एक जन्वरी दोहजार चौबीस को ज्छारखन के खरसावा में किसान समागम का आयोजन होगा ज्यारखन के राजिपा, सीपी, राधा, कृष्णन और केंद्री कृष्षी एवं किसान कल्यान मंत्री अरजुन मुंड़ा शुभारब करेंगे किसान समागम या कृशी मिला से प्रशिक्षन कारिकरम केंडरी कृशी एवं किसान कल्यान मंत्राली द्वारा आयोजित किया जा रहा है मेले में किर्शी एवं संबद शेत्रों से जुड़े सरकारी विभागो नीची संस्थानों स्टार्टप आधी द्वारा सौ से अधिक स्ट्रॉल लगाये जाएंगे जो हजारों किसानों के साथ ही खेती किसानी शेत्र से जुड़े अन्य लोगों के लिए ज्यानवर्धक और प्रिर्णदाई होंगे मेले में ज्हारखन के विभन जिलों में कारिरत कृषिव ज्यान केंडरों की भी भागीदारी सुनश्चित की गई है मेले में राजे के हज़ारों किसान भाग लेंगे और जन प्रतिनिदी भी उपस्तित रहेंगे विकसित भारत को ध्यान में रखते हुए किसानों के विकास एवं उत्थान के लिए भारत सरकार द्वारा चलाई जा रही लापकारी योचनाओं की जानकारी मेले में उपलब्द कराने की विवस्था भी की गई है मेली के दोरान किसानों को प्राकर्तिक खेती, ड्रोन का क्रिशी में उपियोग तथा क्रिशी को उद्धम के रूप में विक्सित करने सहित अन्ने संबद में जानकारी भी दी चाएगी केंडरी प्रदूशन नियंतरन बोड के अलुसार दिली भर में वायू बुल्मत्ता सुन्च कांग कई शेत्रों में गंभीर श्रेणी में पहुँच गया है दली भाजबा अध्यक्षियो विरेंद्र सचदेवा ने बढ़ती ठंड के प्रकोप को देखते हुए क्रिश्ण नगर इलाके में अख़बार विक्रेताओं को गर्म कपड़े पाटे की जान की रक्षा हो वो सब सुरक्षित रहे उसकी चिंता के लिए हम सब प्यारे करतों ने मिलकर आज प्रयास शुरू किया कि जितने भी समचार पत्रक बंदू है उनको गरम कपड़े पहुचाए जाए तक वो अपने सास का ध्यान रख पढ़े और वैसे भी मानने निए प्रधारमिंतर जी का संदेश है कि सब का साथ और सब का विकार तो हम सब को साथ लेने का प्रयास कर रहे हैं कोल्ड डे के स्थिती होने की संभावना जताई गई है जमुकश्मिर के श्रीनगर में घने कोहरे के बाद विजिबिलेटी कम हुई है बारते मौसम विग्यान विभाक के अनुसार रवीवार को श्रीनगर में नियूंतम तापान मानस टू.5 टिक्री दर्च किया गया नई दिली में जारी नाशनल स्ट्रीट फूट फास्टिवल का श्रीनवार को दूसरा दिन था. इस मेले की खास बात ये हैं कि यहां पर लगाए गए ज्यादतर स्टॉल्स प्रधान मंतरी सौनिधी योचना की लाभारतियों के हैं. फिलाल आगे बढ़ते हैं विक्सित भारा संकल प्यातरा के तहट उत्तर प्रधेश में हर दिन प्रतिभाग्यों की संक्या बढ़ती जा रही है. प्रधेश के हर गाउं तक आई एसी वैन पहुंच रही है. इस इक्रब में मिर्जापूर के 500 गाउं में मोदी की गारंटी की गाड़ी पहुंच चुकी है. तो वही फत्यपूर में बड़े पैमाने पर लोगों को सरकार की जन कल्यान कारी योचनाओं का लाभ भी दिया ज हाल अब नज़र डाल लेते हैं कुछ और महतबून खबरों पर खास खबर में तो देश में कोरोना की मामले भी बढ़ते जा रहे हैं. सक्रिय मामलों की संख्या 4309 हो गई है. महीं पिछले 24 घंटों में कुरोना की 841 मामली दर्ज किये गए इस औरान तीन लोगों की मौत भी हो गई है. और उजयन के श्रीम महाकालिश्वर मंदिर में वर्ष 2023 के अंतिन दिन भस्म आरती की गई इस औरान बड़ी संख्या में श्रधालू ने दर्शन किये. दिली सरकार के अस्पतालों में नकली दवा मिलने के मामले पर दिली भाजपा ध्यक्ष वरेंद्र सच्च देवनी के जरिवाल सरकार पर हमला बोला है. वरेंद्र सच्च देवाने कहा कि अर्विन के जरिवाल को इस पर जवाब देना चाहिए. पंजाब के तरंतारण में B.S.F और पंजाब पोलिस ने एक पाकिस्तानी ड्रोन बरामत किया है ड्रोन के साथ प्रतिबंदित पदार्थ का एक पैकेट भी बरामत किया गया पैकेट में ड्रग्स होने का संदे जताया जा रहा है माराष्ट के चतरपती संभाजी नगर में एक फैक्टरी में भीशन आग लग गई आग में जुलसने के कारण छे लोगों की मौत हो गई अगनी शमन विभा के अधिकारी के अनुसार फैक्टरी दस्ताने बनाने का काम करती है हाथ से के वक्त आठ से दस करम चारी फैक्टरी में सो रहे थे केंद्रिय शिक्षा मंतरी धर्मेंदर परधान ने ओडिशा के संभलपूर में कौशल रत को छंडी दिखा कर रवाना किया कौशल रत राजे में युवाओं को प्रशिक्षन, रोजगार और सौरोजगार के माध्यम से कौशल से चूड़े का नई साल से पहली देशफर में सुरक्षा विवस्था कड़ी कर दी गई है रजधानी दिली में लगने वाली सीमाओं पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है विवेन लाकों में बड़ी संख्या में पुलिस पल की तैनाती की गई है वहीं उत्र प्रदेश में भी नई साल के जशन को लेकर पुलिस ऐलर्ट मोट में है नई साल के आगमन से पहले देश फर में उमंग और उत्सा का नजारा देखने को मिल रहा है बिहार के कश्मीर कहे जाने वाले पश्चिम चंपारण के वालमी की नगर में भी परियटकों की भारी भीर उमरने लगी है वर्ष 2023 की विदाई और नई साल 2024 के लिए देश के अलग-अलग राज्चियों से एक मनमुहक नजारा देखने को मिल रहा है ये नजारा है दिसंबर की आखरी सुभा यानि साल का अंतिम सूर्यों दे तो किसान समचार में फिल हाल इतना ही अनुमती दे नमस्कार